नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं BIHARI SULTAN. दिल्ली मांगे घोषणा पत्र। जी हां दोस्तों, आज का जो हमारा विषय है, जो हमारा सब्जेक्ट है, जो आपके लिए सनसनी न्यूज लेकर आए हैं कि दिल्ली के अंदर बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं, मंगोलपुरी, सुल्तानपुरी, तुगलकाबाद और भी बहुत सारा एरिया है जहां बहुजन बहुसंख्यक हैं, बहुजन समाज की घनी आबादी है। इंद्रपुरी में चले जाइए, बाकी जगह भी हमने पता किया लोगों के बीच, तो लोगों ने साफ-साफ कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव जो दिल्ली की होने वाली है उसमें बसपा तभी टिक पाएगी जब अपना घोषणा पत्र जारी करेगी, क्योंकि केजरीवाल ने बहुत सारे काम किए हैं, वो काम के ऊपर अपना वोट मांगेंगे। बहन मायावती जी केवल अपना प्रत्याशी उतारेंगे, केवल फॉर्मेलिटीज पूरा करेंगे चुनाव का। कहने का तात्पर्य यह कि चुनाव अगर लड़ना है, सीट निकालना है तो घोषणा पत्र देना होगा। खाना पूर्ति करने से बहुजन समाज नहीं वोट करने वाला है, क्योंकि बहन मायावती जी से बहुत सारी आशाएं होती है। बहुजन समाज केवल बहुजन के नाम पे उनको वोट देते हैं, वो कोई आकर्षक घोषणा पत्र जारी नहीं करते हैं। मैं आपको बता दूं कि केजरीवाल ने अस्पताल तो ठीक कर दिए, लेकिन आम जनता की समस्या यह है कि अस्पतालों में डॉक्टर मिल जाते हैं, दवाइयां भी मिलती है, लेकिन जो जांच रिपोर्ट है, खून जांच, पेशाब जांच, जितने भी डायग्नोस्टिक लैब हैं वो लूट लेते हैं आम जनता को। क्या बहुजन समाज पार्टी, बसपा सुप्रीमो मायावती जी यह घोषणा करेंगे कि दिल्ली में जगह-जगह लैब बना दिए जाएंगे, जांच घर बना दिए जाएंगे जो बहुजन समाज को फ्री में टेस्ट करके देगा? क्योंकि टेस्ट के नाम पे बहुत पैसे लूटे जाते हैं। मैं आपको बताऊं, सिंपल सा एक एमआरआई टेस्ट ही 4000 से कम नहीं होता। अल्ट्रासाउंड उसके 750 से लेके 1200 तक का रेट है। अलग-अलग लैब है, अलग-अलग रेट है, तरह-तरह के जांच घर बने हुए हैं। 5 स्टार टाइप का, टाइप का जांच घर है और इससे जनता परेशान है, बहुजन समाज खास करके परेशान है। बहुजन समाज ने यह भी सवाल कर दिया, बहन मायावती राम मंदिर की तर्ज पर मुख्य मुद्दा जो है रविदास मंदिर रखेंगी? जैसे कि राम मंदिर को लेकर बीजेपी वाले इतने सीरियस थे, बहन मायावती जी रविदास मंदिर को मुख्य मुद्दा रखेंगी? कहने का तात्पर्य यह है कि जनता अब कुछ सुनना चाहती है, बहन मायावती के मुंह से सुनना चाहती है। कुछ तो घोषणा करो, कुछ तो दिल्ली की जनता के लिए बताओ कि अगर बसपा का शासन आ जाएगा तो आप दिल्ली में क्या बदलाव करेंगे। स्कूल तो वही है, केजरीवाल ने कोई नए स्कूल नहीं बनाए, लेकिन जितने भी विभाग था उसको ग्रीसिंग जरूर किया, सर्विस जरूर कर दिया और वो चलने लग गया। जो ठप था वो चलने लग गया था। लेकिन अब जो है बहन मायावती को जो बचे हुए कार्य हैं उसके ऊपर कुछ बोलना पड़ेगा, कुछ बताना पड़ेगा कि अगर उनका शासन आएगा तो वो क्या करने वाली है। बहुत सारे मुद्दे हैं, बहुत सारे लोग परेशान हैं, किसके पास जाएं। बहुजन नेता हमेशा किनारे रहते हैं, कभी भी मुख्य मुद्दा लेकर सामने नहीं आते। आज एनआरसी, सीए, कैब और विभिन्न मुद्दे, जितने जामिया का छात्र प्रदर्शन है, इस तरह के काम में उलझे हुए हैं। और कुछ पार्टियां जैसे कि आम आदमी पार्टी अपना विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रही है। बहुत सारी पार्टी, कांग्रेस भी अब ये एक्ट कानून में उलझना नहीं चाहती है, उनका फोकस है आगामी विधानसभा चुनाव जो कि दिल्ली की है। क्या बसपा विधानसभा चुनाव के लिए क्या-क्या तैयारी की है? कुछ तो बोले बसपा कार्यकर्ता, वो जानना चाहते हैं दिल्ली के बसपा नेताओं से कि अगर आने वाले विधानसभा चुनाव में आप क्या देने वाले हैं, क्या कहने वाले हैं दिल्ली की जनता से और क्या कहकर वोट मांगेंगे। बहुजन के नाम पे बहुजन समाज हाथी छाप के लिए तैयार है, आपके साथ खड़ा है, लेकिन आपकी सरकार आएगी तो आप क्या देने वाले हैं? सबसे पहले लोग यही पूछ देते हैं। दिल्ली से लखनऊ तक बैठे हुए जितने भी बसपा कार्यकारिणी के नेता हैं वो साफ-साफ सुन लें, दिल्ली की जनता आपसे घोषणा पत्र मांग रही है आगामी विधानसभा चुनाव के लिए, और हो सके तो जितनी जल्दी आप जारी कर दें, जनता में एक उल्लास आ जाएगा। फिर आपके कैंडिडेट यानी उम्मीदवार की परवाह जनता नहीं करेगी, आपका घोषणा पत्र देखेगी। आप बने रहिए BIHARI SULTAN चैनल के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।